जोहार, जय Mulnivasi, मैं संकेत और आप देख रहे हैं MNTv. Corona महामारी भारत में जिस तरह से फैल रही है, उसने अभी तक दो लाख साठ हजार से भी जानें ली है, करोड़ों लोगों को संक्रमित किया है और आज भी कई लाख लोग संक्रमित हैं, कई लाख एक्टिव केसेस भारत में चल रहे हैं। दूसरी लहर भारत में फैल रही है और दूसरी लहर की वजह से भी हर रोज तीन से चार हजार लोगों की मौत हो रही है, तो वही हर रोज तीन से साढ़े तीन लाख के करीब नए मामले, नई नए कोरोना संक्रमित सामने आ रहे हैं, उनकी जांच हो रही है। और ये जो मौतें हो रही है उसके लिए ये कोरोना वायरस कम जिम्मेदार है, ये महामारी कम जिम्मेदार है। इसके, इसके लिए सबसे ज्यादा अगर कोई जिम्मेदार है तो मोदी सरकार की निष्क्रियता, मोदी सरकार की नाकामियां, मोदी सरकार की जो गलतियां है वो गलतियां सबसे ज्यादा इस महामारी के लिए या इतनी जो मौतें अभी तक हुई है उसके लिए जिम्मेदार है। और ये केवल हम नहीं कह रहे बल्कि देश विदेश के लोग भी, इंटरनेशनल मीडिया भी, डब्ल्यू एच ओ ने भी अपने रिपोर्ट में कहा है कि इसके लिए भारत सरकार की जो नीतियां है, गलत कदम है, वो कारणीभूत है, वो इसके लिए जिम्मेदार है कि अब तक आ, जो महामारी है वो भारत सरकार के नियंत्रण में या कंट्रोल में नहीं है। इसके साथ ही हम ये भी देखते हैं, ये भी खबरें सामने आ रही है कि गंगा नदी में सैकड़ों शव बहकर आए। उत्तर प्रदेश, बिहार, इन राज्यों के ये शव बताए जा रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है कि कोरोना से मौत होने के बाद उन परिवार, उन परिजनों को जिनकी मौत हुई है, उनके परिजनों के पास उनका अंतिम संस्कार करने के लिए पैसे नहीं है और इस वजह से वे लोग गंगा में या नदियों में शव बहा रहे हैं। ये भी मामला सामने आया। इसकी एक शिकायत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में दर्ज की गई। उसके बाद राष्ट्रीय मानवाधिकार मानवाधिकार आयोग ने इसका संज्ञान लिया और केंद्र सरकार, उत्तर प्रदेश की सरकार, बिहार की सरकार, जहां पर तीनों सरकारें बीजेपी की है, वह उनको नोटिस जारी किया है और उनसे लिखित में जवाब मांगा है। इसके अलावा ये भी मामले सामने आ रहे हैं, कई राज्यों पर, कई राज्य सरकारों पर यह आरोप लगे हैं कि वे अपने राज्य में कोरोना से होने वाली मौतों के आंकड़ों को छुपा रहे हैं। ये अगर महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में विपक्षी दल के नेता देवेंद्र फडणवीस, इन्होंने उद्धव ठाकरे सरकार पर यह आरोप लगाया, बीएमसी यानी बृहन मुंबई महानगर पालिका, ये जो मुंबई की म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, उन पर यह आरोप लगाया है कि वो आंकड़ों को छुपा रही है। हालांकि जो बीएमसी है उन्होंने इस बात से डिनाई कर दिया है। उन्होंने कहा है कि आईसीएमआर और डब्ल्यूएचओ इनकी तरफ से जो कुछ प्रोटोकॉल आए हैं उनके हिसाब से ही वो जो मरने वाले लोग हैं उनका रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं और वही आंकड़े जो है वो लोगों के सामने ला रहे हैं। ये आरोप बिहार की नीतीश कुमार सरकार पर हुआ, जहां पर बीजेपी का शासन है। यही आरोप पिछले महीने यानी 16 अप्रैल की एक खबर है कि विजय रूपानी की जो Gujarat की सरकार है उन पर भी यह आरोप हुआ है और Gujarat पर जो आरोप हुआ है वो बहुत ज्यादा संगीन है। दैनिक भास्कर के हवाले से मैं आपको अभी आगे की खबर पढ़ूंगा और उसके बाद उस खबर पर हम लोग थोड़ी बहुत चर्चा भी करेंगे, इस खबर का विश्लेषण भी करेंगे। सबसे पहले खबर क्या है ये मैं आपको बता दूं। Gujarat में Corona के नए मामले और मौतों के आंकड़े तेजी से बढ़ रहे हैं। अहमदाबाद, सूरत, राजकोट, भावनगर, जामनगर जैसे जिलों में हालात ऐसे हैं कि शवगृह में लाइन लगी है। इसके बावजूद सरकार Corona से मरने वालों के सही आंकड़े छिपाने की कोशिश कर रही है। दैनिक भास्कर ने 1 मार्च 2021 से 10 मई 2021 तक के डेथ सर्टिफिकेट के डेटा खंगाले तो चौंकाने वाली जानकारी सामने आई। इसमें पता चला कि राज्य राज्य के 33 जिलों और 8 निगमों द्वारा सिर्फ 71 दिनों में ही एक लाख तेईस हजार आठ सौ इकहत्तर डेथ सर्टिफिकेट जारी किए जा चुके हैं, जबकि सरकारी आंकड़ों में Corona से मरने वालों की संख्या सिर्फ 4,218 ही बताई गई है। ऐसे में सवाल यह है कि सिर्फ 71 दिनों में करीब सवा लाख लोगों की मौत कैसे हो गई। तो दैनिक भास्कर के हवाले से हमने ये खबर आपको बताई किस प्रकार से Gujarat सरकार उनके राज्य में मरने वाले यानी Corona से जिनकी मृत्यु हुई है उनके आंकड़े छुपाने का काम कर रही है। 33 जिलों और 8 निगमों यानी 8 म्युनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा इकहत्तर दिनों में सवा लाख के करीब डेथ सर्टिफिकेट जारी किए हैं, यानी सवा लाख के करीब लोगों की वहां पर मृत्यु हुई है। उसके बावजूद भी सरकार ये दावा कर रही है कि Corona से मरने वाले लोगों की संख्या जो है वो केवल 4218 ही है। तो ये किस प्रकार का Gujarat मॉडल है जिसका ढिंडोरा 2014 से मोदी सरकार पीट रही है और लगातार देश को बता रही है कि हमें देश को Gujarat जैसा बनाना है, Gujarat मॉडल देश के सामने रखा जा रहा है। यह कैसा Gujarat मॉडल है जहां पर सवा लाख के करीब लोग मर जाते हैं, उनकी मृत्यु होती है, लेकिन सरकार ये कहती है कि इस महामारी के बीच केवल 4000 लोग ही इस महामारी की वजह से मरी है। तो बाकी के जो लोग हैं वो किस वजह से मरे, इसके बारे में Gujarat सरकार किसी प्रकार का कोई खुलासा करते हुए दिखाई नहीं दे रही है। ये आंकड़े छुपाए जा रहे हैं और इसको लेकर इन छुपाने वाले इन इन आंकड़ों को लेकर ही हम Gujarat हाईकोर्ट की तरफ से भी सरकार को एक फटकार लगाई है। बीबीसी की 3 दिन पहले की एक रिपोर्ट है, उसमें क्या कुछ कहा गया हाईकोर्ट की तरफ से, ये मैं आपको अभी बताने वाला हूं। हाईकोर्ट की एक बेंच ने अप्रैल के महीने में कहा, वास्तविक आंकड़े छुपाने से राज्य को कुछ भी हासिल नहीं होगा। वास्तविक तस्वीर को छुपाने या दबाने से कई गंभीर समस्याएं पैदा होंगी। लोग डर जाएंगे, उनका भरोसा कमजोर पड़ जाएगा और जनता के बीच बेचैनी बढ़ेगी। तो एक महीना पहले अप्रैल के महीने में ही जो हाईकोर्ट है, गुजरात हाईकोर्ट, उनके द्वारा सरकार को फटकार लगाई कि आप ऐसे मत कीजिए, आप इन आंकड़ों को छुपाने का काम मत कीजिए। अगर ऐसा आप करते हैं तो लोगों में बेचैनी बढ़ेगी। अगर ये महामारी की वजह से लोग नहीं मर रहे तो किस वजह से मर रहे, ये भी सरकार की तरफ से अभी तक कोई स्पष्ट नहीं किया हुआ है। ये किस प्रकार का गुजरात मॉडल मोदी सरकार देश को दिखा रही है, देश के सामने लाने का प्रयास कर रहे हैं। अलग अलग सरकारों पर यह आरोप हुए हैं, लेकिन गुजरात सरकार पर यह जो आरोप हुआ है, सवा लाख के करीब लोगों की मृत्यु हुई है और सरकार कह रही है केवल चार हजार लोग ही इस महामारी की वजह से मर रहे हैं। इसके बारे में आपका क्या कहना है, आप क्या सोचते हैं, सरकारें क्यों आंकड़े छुपाने का काम कर रहे हैं, ये हमें बताइए। और इसके अलावा भी अगर आप कुछ अलग राय रखते हैं तो वो भी हमें कमेंट करके जरूर लिखकर बताइए। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। शुक्रिया।